इस वीडियो को शुरू से लेकर आखरी तक देखते रहे ना 25 से 30 डोलर के अर्निंग आप डेली करोगे बैस step बाइ step देखते रहे ना अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना बाकि आपकी मर्जी आपको लाइक करना या नहीं करना म इसकी वीडियो प्रोसेंग का मैं एक डेडिकेट वीडियो बना दूंगा तो मैं आपको आज की इस वीडियो में आपको फुल प्रोसेंग के साथ बताऊँगा क्या आप वीडियो किस परकार से करने वाले हो और कापी भायों का कुश्य न था कि भाई application डाउननोट नहीं ह बटन आएगा, simple सा उस पर click करोगे, detail का option आजाएगा, detail पर click करोगे तो आपकी application यहाँ पर download होना start हो जाएगी, आपको ज्यादा tension लेने की बात नहीं, आपको कुछी देर में application यहाँ पर download हो जाएगी, जैसे download हो जाती है तो आपकी install नहीं हो रही, तो आपको simple सा आपको file व जाना, यहाँ पर apps से में आ जाना, सबसे पहले अगर आपको ना मिले ना, तो apps से में आ जाना है, यहाँ पर आपकी application देखने को मिल जाएगी, जो भी आपने अभी download की है, अगर वो आपको यहाँ पर finding में नहीं मिलती है तो आपको क्या करना, simple सा यहाँ सा आपको एक बार बेक बटन दबाना है, बेक बटन दबाना है के बाद आपको आ जाना है, डाउनोट वाले बटन पर तो आपकी application टोप पर दिख जाएगी, simple सा इसको download होने के बाद आपको इसको install कर लेना, install करने के बाद यहाँ पर click करना install पर, तो कुछ इस second के अंदर यह install हो जाती है, फ आपको बता देता हूं, कुछ और detail के साथ बताऊंगा, जिनसे आपको अच्छी earning हो सकती है, अब आपको गया करना, इंटर पर click करना, इंटर पर जैसे click करना, थोड़ी सा loading लेगा, loading लेने के बाद, आपको top पर वहाँ पर मिल जाएगा, एक wallet का section, green color का उस पर click करना, यहा पर आपकी NFT अभी तक sale नहीं होई न, उसी wallet की private queue को आपको use करना है, जिनसे आपको अगली बार NFT buy करने का मुका नहीं मिल, मतलब NFT buy करने की आवशिकता नहीं पड़ेगी, यहाँ पर देख सकता हम farming वाले पर चलते हैं, यह मेरा second वाला device है, इसमें अभी तक हमारी NFT sale नहीं ह करेंगे और live आपको दिखाएंगे कि आपको task केसे complete करना, game केसे खेलना और withdrawal केसे करना सारी processing में आपको step by step बताऊंगा, तो सबसे पहले इसको हमने install कर ले, मतलब open कर ले तो open करने बाद कुछ इस परकार से आपको देखने को मिल जाएगा, अब हम game तो बाद में खेलेंग होने के बाद आप यहाँ पर 500 token का withdraw अराम से लगा सकतो, zero investment में आप यहाँ पर 500 token का withdraw लगा सकतो, 25 त 30 डोलर के earning आप easily कर सकतो, ठीक है, अब यहाँ से आपके private की को copy कर लेना, और मैं आपको एक application की link दूँँगा, सिंब आप password डाल के private की को copy करना, और यहाँ पर मैं farming वाली application की link return से आपको देने वाला हो, अगर आपके पास old है, उसकी private की उसमें NFT sale नहीं तो वो डाल सकतो ना, अगर आपने sale कर दी, तो इस wallet का आपको क्या करना, फॉर्मेट कर देना, नया wallet मतलब नई application डाउनोट करना, जिसके बाद उसमें आपको वह वाली private की को input कर देना, जो यहाँ पर आपको थोड़ सी देर wait कर लेना है, इसी पर हम far mobile buy करेंगे, यानि कि NFT buy करेंगे, और उसको sale भी करने वाल ही, तो loading लेने के बाद कुछ इस परकार सा आपको home screen देखने को मिल जाएगी, देखो यहाँ पर loading लेने के बाद, अब आपको क्या करना, यहाँ सा आपक confirm पर किलिक करना, confirm transition पर आपको किलिक कर देखना, जैसे किलिक करोगे, तो यहाँ पर आपकी NFT buy हो जाएगी, देखो लाइफ आपको सामने करके दिखा रहा हूँ, और लाइफ withdrawal भी लेके बताने वाला हूँ, इसी वीडियो के अंदर, ठीक है, वीडियो को पुरा देखना, तो देखो यहाँ पर हमारी NFT successful buy हो चुकी है, जिसे आपकी NFT यहाँ पर buy हो जाती है, तो यहाँ पर आपकी NFT से कुछ ना कुछ token की earning start हो जाती है, सबसे पहले एक box मिलेगा, उस पर किलिक करना, तो यहाँ पर आपको एक फार्म मिल जाएगा, फार्म मिनने के बाद इस फार् परकार से किलिक करते जाना, आपके सारे token यहाँ पर claim हो जाएंगे, फिर ही focus की earning होगी, जिसके बाद आपके अच्छी खासी earning हो जाए, जिसके बाद आपको NFT को sale कर देना, अब भी instant sale पर मत लगाना, इस बात का ध्यान देना, तो यहाँ पर देखो मैंने कापी सारे token मेरे claim कर लिए, claim करने के बाद आपको क्या करना, इस application को बाकी सारी application को आपको background से इस परकार से remove कर देना, remove करने के बाद आपको तरभूज वाली application पर आजाना, उसको return से open करना, open करने के बाद यहाँ पर थोड़ सा दिर loading लेगा, तो आप थोड़ सी दिर wait कर लेना, ठीक है, तो यहाँ समबेक करते हैं, और withdrawal पर click करते हैं, successful हो चुका, confirm पर हम click करेंगे, withdrawal record पर हम चलके देखेंगे, तो यहाँ पर हमारा withdrawal है, वो अभी pending में जा चुका है, देखो मैं अभी click करता है, withdrawal record पर और यहाँ आपके सामने देखू, यहाँ पर लिखा रहा, pending, यहाँ पर pending में आ आपको time लग सकता है, आप comment करके मत बोलना, भाई हमारा withdrawal ने आया, एक से दो से लेके तीन घंटे का timing लगता है, जिसके बाद आपका payment आएगा, इस बात का ध्यान देना, दो से तीन घंटे का time लगेगा, तब जाके आपका payment आजगा, आप one time ही इससे withdrawal कर सकते हो, इस बात क आपको ध्यान देना है, तो यहाँ पर आपका withdrawal आजगा, काभी भाई बूच रहे तो भाई गेम कैसे किलना कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो simple सा गेम ही, यहाँ पर आपको इस color पर जो भी color है, यानि कि नीचे वाली बोल को उपर वाली बोल से आपको click करना है, यानि कि color matching करवाना है, जिनसे आपको reward मिलेगा, token मिलेंगे, कुछ token मिलेंगे, मतलब बहुत सारी चीज़े आपको मिलेगी, तो आप अच्छी खासी earning कर सकतो, इसी game की make से level होती है, तरबूज वाली, जब आप तरबूज के दो टुकडों को आप merge करके एक तरबूज बना लोगे, तो आपको यहाँ पर reward अच्छा खासा मिल सकता है, और ऐसे करके आपको 50 तरबूज बनाने है, तो आप 500 token को भी easily withdrawal कर पाओगे, गेम नो simple सा है, आप खेलोगे तो instant है, आपका game complete हो जाएगा, कोई ज़्यादा आपको मेनत नहीं लगेगा, ज़्यादा time भी नहीं लगेगा तो आपका payment भी यहाँ पर आजाएगा, ठीक है, अब हम trust wallet में भी चलके देखते है, तो यहाँ पर हमारा payment आया कर नहीं आया, तो यहाँ से हम वेक करते, trust wallet को open करते, इसको unlock करते है, हमारा पास 1000 token थे, उसमें से हमने 900 token की buy कर ली, यहाँ पर हम refresh करेंगे, जिसे हम refresh करते है, तो यहाँ पर देख सकते हैं 900 token हो चुके, यहाँ पर देख सकते हैं 900 token हो चुके, यहाँ 100 token हमारे पास थे, 800 token हमारे NFT के मिल चुके, 20% commission करता है, यानि की 1000 token का withdrawal लगा को 200 token फीस कर जाती है, 800 token आपको मिलेंगे, 900 token मेरे पास already wallet में 100 token थे, ठीक है, यह सारी चीजे मैं आपको बता दी सही से, सही से follow करना सारी step तो आप यहाँ easily earning कर पाऊगे, बाकी बात करते हैं farming वाली application से earning आप कैसे करोगे, तो यहाँ पर इस game को open कर लेते हैं, open करने के बात, यहाँ पर अभी आपको NFT को sale नहीं करना, मैं आपको return बता रहा हूँ, NFT को जलबाजी मत करना, NFT को sale करन अभी फिलाल में sale मत करना, तो यहाँ पर आपको कुछ इस परकार से देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आपकी NFT देखने को मिल जाएगी, NFT को आपको sale नहीं करना, यहाँ पर अगर आप करोगे लास्ट में भी, तो आपको यह list का बटन दिख रहे है, green color का, इस पर click करना, list वाले पर, ना कि आपको sale वाले पर click करना, कहाँ पर करना, list पर, list पर click करने के बाद, यहाँ पर आप timing डाल सकतो, दो दिन का, तीन दिन का time का, तीन दिन मा, अगर आपकी NFT sale होगी तो अच्छी बात नहीं हुई, तो आप अपने NFT आपको पास return से मिल जाएगी, direct sale पर click मत क click करना, तो अच्छी earning होगी, मैंने आपको बताए दिया, अगर आप इसा करोगे, तो घुच गडबर हो जाएगी, यहाँ पर आप बात करें NFT market की, तो यहाँ पर देख सो, तो कितनी महेंगी महेंगी, इनकी NFT है, लेकिन इनके market पे बाकि कोई buy नहीं कर रहा, ना कोई sale कर र पर किलिक करोगे, तो यहाँ पर आपका game open हो जाएगा, जहाँ पर आपको earning करनी है, अब यहाँ पर देखो कापी सारी earning आपकी पड़िये पर सिसको claim कर लो, जितने भी token है, इनको आपको claim करना है, यहाँ पर आप level up करोगे तो आपकी ज्यादा token की earning देखने को मिलेगी, अ लेवल अप कैसे करना है, उसके लिए आपको कोई भी piece pay करने की आवशकता नहीं है, कुछ भी नहीं करनी पड़ेगी, आपको क्या करना है, सिम्पल सी processing करनी है, यहाँ पर आपको किलिक करना है, इस पर किलिक करने क बाद नीचे, आपको दो option मिलेगा, इस पर किलिक करोगे तो यहाँ पर आपको लेवल अप का option आ जाएगा, देखो मैं आपको सामने किलिक कर रहा हूँ, एक second, यह सही से touch नहीं हो रहा, इस पर जिससे किलिक करोगे, तो यहाँ पर आपको एक लेवल अप का बटन देखने को मिलेगा, देखो यह आ गया, सिम्पल से इस पर किलिक क कर गए, तो यह लेवल टू हो जाएगा, यानकि आपके जो दो farming रहेंगे न, वहाँ पर आपकी ज्यादा earning generate होने लग जाएगा, यह लेवल टू पर चला गया, आठ मिनिट में यह लेवल टू का हो जाएगा, इसी परकास आपको दूसरे farming भी किलिक करना है, यानकि दूसर पर फल फूर्ट जो भी है, इस पर किलिक करना है, इनकि लेवल टू कर लेना, तो आपकी NFT की महेंगाई भी बढ़ जाएगा, इनकि आपकी NFT भी महेंगी भीग जाएगी उस वज़े से, तो आपको NFT की लेवल भी अप करना, उससे earning भी करना, और अपनी NFT की अच्छे महेंग